Hello everyone, once again आपका स्वागत है UBORN academy में। जैसे कि हम पहले बता चुके हैं कि हम अपने चैनल में कक्षा छः से कक्षा दस तक की साइंस को पूरी तरह डिकोड करेंगे। आज हम कक्षा छः का दूसरा चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है component of food. इससे पहले हम chapter first food where does it come from के तीन वीडियो अपलोड कर चुके हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरे वीडियो मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं। In chapter first we made list of the food items that we eat. Chapter first के अंतर्गत हमने एक लिस्ट बनाई थी और उसमें कौन-कौन से भोजन हमारे द्वारा खाए गए थे उसके बारे में डिस्कस किया था। आपको याद होगा चैप्टर फर्स्ट की जो शुरुआत थी वहाँ पर हमने टेबल बनाई थी जिसके अंतर्गत हमने रोहन, सोहन, पहेली, बूजो इन स्टूडेंट के नेम लिखे थे और उनके द्वारा खाए जाने वाला भोजन जैसे रोटी, सब्जी, दाल, राइस या फिर पुलाव, पनीर, इस ढंग से हमारे पास क्या थे वहाँ पर लिस्ट बनी हुई थी। We also identified food items eaten in different parts of India and marked these on its map. इसके अलावा भारत के विभिन्न भाग, भागों में खाए जाने वाले भोजन के को भी हमने पहचाना था, वहाँ पर उनको भी आइडेंटिफाई किया था और उनको मैप पे क्या किया था, मार्क किया था। जैसे हमने कहा उत्तराखंड, उसके अलावा पश्चिम बंगाल या फिर हमारे पास क्या हो सकता है केरला, आंध्रा, तो अलग-अलग स्टेट्स हैं या अलग-अलग पार्ट्स हैं इंडिया के, तो उसमें अलग-अलग टाइप का भोजन लिया जा सकता है। A meal could consist of chapati, dal and brinjal curry. अगर हम किसी भोजन की बात करें तो उसमें क्या-क्या शामिल हो सकता है, चपाती, दाल और ब्रिंजल करी हो सकती है। Another may be rice, sambar and vegetable. इसके अलावा क्या हो सकता है, राइस हो सकता है, सांबर हो सकता है और vegetable preparation of ladies finger यानी भिंडी की सब्जी हो सकती है या अन्य कोई अन्य प्रकार की सब्जी भी हो सकती है। Yet another meal could be appam, fish curry and vegetables. इसके अलावा क्या हो सकता है, अपाम हो सकता है, फिश करी हो सकती है, वेजिटेबल हो सकता है। तो यहाँ पर कुछ आइटम तो दिए गए हैं, इनके अलावा और सारे बहुत सारे भोजन भी क्या हो सकते हैं, हो सकते हैं जिनको हम ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने अपाम जो दिया है इसको हमने यहाँ पर पिक्चराइज फॉर्म ली है। तो ये इसको जो बनाया जाता है ये फर्मेंटेड राइस होता है, उससे इसको प्रिपेयर किया जाता है। जनरली जो साउथ, हमारा जो साउथ इंडिया है वहाँ पर इस टाइप के भोजन को हम यूज करते हैं। नेक्स्ट हमने यहाँ पर एक veg thali दिखा रखी है, यानी यहाँ पर रोटी दिखा रखी है, उसमें चपाती दिखा रखी है, दाल दिखा रखी है, मिक्स वेज दिखा रखी है, अचार हो गया। तो ये यहाँ पर क्या दिखा रखी है, एक मिक्स वेज क्या दिखा रखी है यहाँ पर दिखा रखी है। नेक्स्ट एनसीईआरटी में एक्टिविटी फर्स्ट दिया गया है तो हम उसी को एक्सप्लेन कर रहे हैं। Our meals usually have at least one item made of some kind of grains. अगर हम कहीं पर कोई भोजन बनाते हैं या हम कोई खाना लेते हैं तो एटलीस्ट उसमें एक टाइप का ग्रेन हम रखते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे हमने सुबह नाश्ता बनाया तो नाश्ते में क्या लेते हैं, हम रोटी लेते हैं, या फिर दिन का खाना खाते हैं तो उसमें क्या लेते हैं, हम राइस लेते हैं। अगर रात का खाना खाते हैं तो उसमें क्या लेते हैं हम, फिर रोटी ले सकते हैं। तो एटलीस्ट वन टाइप के जो ग्रेन होते हैं यानी जो अनाज होता है उसको हम उसमें क्या करते हैं, ऐड करते हैं।
Other items could be a dal और a dish of meat and vegetable. अगर हमने रोटी ली है तो रोटी के लिए कुछ अन्य चीज़ खाने के लिए चाहिए, तो उसके लिए क्या हो सकती है, दाल हो सकती है या कोई अन्य डिश हो सकती है या मीट हो सकता है या कोई अन्य वेजिटेबल हो सकता है। It may also be include items like curd, butter, milk and pickles. इसके अलावा हम इसमें क्या शामिल कर सकते हैं, दही को ले सकते हैं, मिल्क ले सकते हैं या अचार ले सकते हैं। पिकल का मतलब अचार होता है, तो इसको ले सकते हैं। Some examples of meals of different region are given in table one. Select food items you depicted on the map in chapter first. आपने, हमने चैप्टर फर्स्ट में एक्सप्लेन किया था कि जो डिफरेंट पार्ट्स हैं, जो भोजन है और उसके क्या-क्या कंपोनेंट्स हैं, तो उसको वहाँ पर एक्सप्लेन किया था। Add some more meals to this list and enter these in table first. आप क्या कर सकते हैं, इसमें कुछ अन्य को भी क्या कर सकते हैं, जोड़ सकते हैं, यानी कौन-कौन से भोजन है और वो कहाँ-कहाँ लिए जाते हैं, तो उसको हम यहाँ पर दे सकते हैं। तो अगर हम जनरली बात करें तो अगर हम मान लो दिन का लंच ले रहे हैं, तो दिन के लंच में क्या होता है हमारे लिए, रोटी होती है, राइस होता है, दाल होता है, वेजिटेबल होती है, सब्जी होती है, मिक्स सब्जी होती है, और उसके अलावा कोई अन्य, जैसे हमने कहा कि मिल्क ले लिया या फिर पिकल ले लिया या कर्ड, तो इस तरह से क्या होता है हमारा एक कंप्लीट फूड माना जाता है। तो उसमें एटलीस्ट एक ग्रेन आइटम क्या होता है, उपस्थित होता है। नेक्स्ट हम आगे बढ़ रहे हैं, टेबल फर्स्ट। तो टेबल फर्स्ट दी गई है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ स्टेट्स के नेम दिए गए हैं और वहाँ पर आइटम ऑफ ग्रेन्स यानी क्या-क्या वहाँ की जो भोजन है, अनाज जो लिया जाता है उनको डिस्कस दिया गया है, और उस अनाज के साथ क्या आइटम्स यानी दाल, सब्जी या मीट किसका उपयोग किया जाता है और उसमें क्या-क्या अन्य चीज़ हम ले सकते हैं, तो उसको एक्सप्लेन किया गया है। फर्स्टली यहाँ पर स्टेट पंजाब, तो पंजाब का जो फूड है, आइटम्स ऑफ ग्रेन जो दिया गया है वो मकई रोटी यानी कॉर्न, कॉर्न को क्या बोलते हैं हम, मक्का, तो मक्के की रोटी वहाँ पर फेमस है। आइटम्स ऑफ दाल, दाल के अंदर क्या लेते हैं वहाँ पर, राजमा, जिसको हम क्या बोलते हैं, किडनी बीन्स। नेक्स्ट वहाँ पर जो वेजिटेबल लिया जाता है, जो पॉपुलर वेजिटेबल है वहाँ की, वो क्या है, सरसों साग। आपने सुना भी होगा सरसों दा साग, मक्के दी रोटी। तो सरसों क्या होता है, अपने आप में मस्टर्ड लीफ होती है, ठीक है। सरसों का क्या होता है वहाँ पर, सरसों की जो पत्तियाँ होती है उनसे क्या जाता है वहाँ पर उसका सब्जी तैयार की जाती है। इसको भी हम चैप्टर फर्स्ट में डिस्कस कर चुके हैं पहले। अदर्स के अंतर्गत क्या लिया उसमें, कर्ड और घी, उसमें क्या ले सकते हैं हम, दही रख सकते हैं और घी को यूज कर सकते हैं। तो ये क्या हो गया, एक कंप्लीट फूड हो गया। तो उसमें हमारे पास क्या गया, ग्रेन्स भी आ गया और उसके अलावा उसमें राजमा दाल भी आ गई, जैसे दाल यहाँ पर राजमा की दी गई थी, सब्जी भी आ गई और उसके अन्य क्या आ गए, जैसे दही, घी या पिकल कुछ भी उसमें हो सकता है। दूसरा आंध्र प्रदेश, तो आंध्र प्रदेश के अंतर्गत यहाँ पर जो ग्रेन्स दिया गया है वो राइस दिया गया है। उसके अंतर्गत राइस को किसके साथ ऐड करते हैं हम, तुअर दाल एंड रसम। तो ये क्या है, इसमें आइटम्स ऑफ दाल यानी जो दिया गया है उसको एक्सप्लेन किया गया है। वेजिटेबल के अंतर्गत कुंडरू की सब्जी बनाई दी गई है और उसमें अन्य जो चीज़ें जोड़ सकते हैं हम उसमें क्या है, बटर मिल्क, घी, पिकल। तो ये चीज़ों को हम उस वहाँ पर रख सकते हैं। नेक्स्ट हमने एक स्टेट इसमें और ऐड किया हुआ है, एनसीईआरटी में दो स्टेट दिए हुए थे तो हमने यहाँ पर एक स्टेट और ऐड कर दिया, जैसे उत्तराखंड। तो उत्तराखंड का आइटम्स ऑफ ग्रेन के अंतर्गत हमने क्या रखा है, रागी, जिसको फिंगर मिलेट बोलते हैं और इसको मडुआ के नेम से भी जाना जाता है। आइटम्स ऑफ दाल के अंतर्गत हमने यहाँ पर क्या दे दी, भट्ट की दाल दे दी, जिसको लोकल लैंग्वेज में चुड़कानी बोलते हैं। वेजिटेबल के अंतर्गत हमने यहाँ पर हरी सब्जी दे दी, इसमें हम सरसों की सब्जी बना सकते हैं या पालक की सब्जी या अन्य कोई ग्रीन वेजिटेबल यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अदर में क्या दिया हमने, गुड़, जैग, गुड़ जिसको हम जैगरी बोलते हैं, और घी। तो कभी ये क्या है, यहाँ पर उत्तराखंड का एक भोज्य पदार्थ हमने दे दिया, यानी मडुए की रोटी होती है और उसमें क्या दिया जाता है, गुड़ और घी को मिक्स करके खाया जाता है। आप इसमें अन्य स्टेट्स के कुछ नेम लिख के उनके फूड आइटम्स और उसमें क्या-क्या ग्रेन्स, वेजिटेबल या अदर्स हो सकते हैं, उसको आप इसमें ऐड कर सकते हैं। Sometimes we may not really have all this variety in our meals. कभी-कभी क्या होता है, हमारे जब हम खाना खाते हैं तो उसमें ये सारी चीज़ें उस भोजन में उपस्थित नहीं होते हैं। If we are travelling we may eat whatever available on the way. अगर हम कहीं पर क्या करते हैं, सफ़र करते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं, कहीं पर हम चल रहे होते हैं इधर उधर, तो हमें वहाँ पर जो भी अवेलेबल होता है, वहाँ पर जो भी जिस प्रकार का भी भोजन हमें अवेलेबल होगा, हम उसी तरह का भोजन का उपयोग करते हैं। It may not be possible for some of us to eat such a variety of items most of the time. कभी-कभी हमारे पास यह भी संभव नहीं होता है कि जितना भी पिछले हमने जो टेबल में डिस्कस किया हुआ है तो वो सारी आइटम हम उसको आसानी से बना पाएँ, तो हमारे लिए ये क्या होता है, टफ होता है। तो उस समय जिस टाइप का भोजन हमारे लिए बनता है तो उसी को हम यूज़ कर लेते हैं। जैसे हमने कहा कि लंच लेना है तो ज़रूरी नहीं है कि हम हमेशा सब्जी, कर्ड, मिल्क, पिकल ये सबको मिक्स कर सकें। प्लेन हम क्या लेते हैं, राइस और दाल का भी उपयोग कर सकते हैं या करते हैं। There must be some reason though why meals usually consist of such a distribution. हमने देखा कि जो विभिन्न स्टेट्स हैं या फिर विभिन्न जो कैटेगरी है तो उसमें इन भोजन को क्यों शामिल किया गया है या इनका विभाजन क्यों है। Do you think that our body needs different kinds of food for some special purpose? क्या आप यह जानते हैं कि हमारा जो शरीर है उसकी वृद्धि के लिए या फिर ऊर्जा के लिए तो अलग-अलग तरह के भोजन की क्या हो सकता आवश्यकता होती है, और वो भोजन के भोज्य जो पदार्थ होते हैं यानी जो भोजन होता है वो हमें अलग-अलग तरह की क्या कहते हैं जो हमारी रिक्वायरमेंट है उसको क्या करता है, कंप्लीट करता है। नेक्स्ट एनसीईआरटी में एक्सप्लेन किया गया वही टॉपिक है, what do different food items contain, यानी जो विभिन्न प्रकार के जो भोज्य पदार्थ होते हैं यानी खाने वाले जो भोज्य पदार्थ होते हैं उनमें क्या-क्या आइटम्स उपस्थित होते हैं।
We know that each dish is usually made up of one or more ingredients. अगर हम किसी भी डिश की बात करते हैं तो उसमें एक या एक से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स क्या होते हैं, उपस्थित होते हैं। अगर आपको याद होगा तो इंग्रेडिएंट्स, जैसे हमने दाल कहा तो दाल में क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स है, यानी दाल को बनाने के लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट होगी। जैसे हम दाल की बात करें तो उसके लिए एक दाल चाहिए होती है, स्पाइसी चाहिए होते हैं, इस, अ, उसके अलावा ऑयल चाहिए होता है, वाटर चाहिए होता है। तो ये सारे क्या है उसके इंग्रेडिएंट्स हैं। Which we get from plants और एनिमल्स, जिसको हम कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं, या तो एनिमल उसका जो सोर्स होगा वो क्या होगा, या तो एनिमल होगा या, अ, प्लांट होगा। इससे पहले चैप्टर फर्स्ट में भी हम डिस्कस कर चुके हैं। हमारे पास क्या होते हैं, टू टाइप्स के, अ, अ, प्रोडक्ट होते हैं। एक क्या होता है प्लांट प्रोडक्ट और सेकंड क्या होता है एनिमल प्रोडक्ट। जैसे प्लांट प्रोडक्ट की बात करें, जैसे हमारे पास क्या है, व्हीट, गेहूँ है, चावल है या फिर दालें हैं, तो ये क्या है प्लांट प्रोडक्ट। और एनिमल प्रोडक्ट की बात करें तो एनिमल प्रोडक्ट के अंदर हमारे पास क्या आता है, जैसे मिल्क हो गया, बटर हो गया, घी हो गया, मीट हो गया, एग हो गया, तो ये क्या है अपने आप में एनिमल प्रोडक्ट है, जिसको कि हम पहले चैप्टर में एक्सप्लेन कर चुके हैं। These ingredients contain some components that are needed by our body. ये वो भोज्य पदार्थ होते हैं जिसमें कुछ न कुछ क्या होते हैं, भोज, अ, भोज्य पदार्थ की हमारे शरीर के लिए क्या हो सकती है, आवश्यकता होती है, और उसमें कुछ न कुछ क्या होते हैं, इंग्रेडिएंट्स उपस्थित होते हैं। These components are called nutrients. ये जो भोज्य पदार्थों के जो घटक हैं, यानी जो ये क्या है अपने आप में अवयव हैं, इनको क्या बोलते हैं हम, अ, न्यूट्रिएंट्स बोलते हैं, यानी पोषक तत्व बोलते हैं, पोषक पदार्थ। The major nutrients in our body are named carbohydrate, protein, fats, vitamin and minerals. जो मुख्य पोषक तत्व हैं वो क्या-क्या है हमारे लिए, जो हमारे, अ, शरीर की कोई वृद्धि के लिए आवश्यक हैं, तो क्या क्या है, carbohydrate, प्रोटीन, फैट्स, फैट को हिंदी में वसा बोलते हैं, विटामिन्स एंड मिनरल्स, मिनरल्स को हिंदी में बोलते हैं, अ, लवण। तो ये क्या है हमारे पास कुछ, अ, फूड क्या है, अ, के कंपोनेंट है, यानी न्यूट्रिएंट्स हैं जो हमारी बॉडी के लिए क्या है रिक्वायरमेंट, अ, रिक्वायर्ड है। In addition food contains dietary fibres and waters which are also needed by our body. इसके अलावा हमारे शरीर को किस चीज़ की आवश्यकता होती है, अ, डाइटरी फाइबर्स, यानी जो, अ, पाचक करने वाले क्या होते हैं, अ, रेशेदार जो सब्जियाँ होती हैं, ठीक है, डाइटरी फाइबर्स होता है, उनकी भी ज़रूरत पड़ती है और पानी की भी हमारे शरीर को ज़रूरत पड़ती है। तो इसमें सब अगर हम कंपोनेंट को मिक्स कर दें तो क्या हो गया, carbohydrate, proteins, fats, vitamins, minerals, fibres and water. Do all food contains all these nutrients, यानी जो हमने पिछले, अ, फूड की बात करें, जो हमने पिछले भोज्य पदार्थों की बात की थी, जैसे हमने दाल कहा, स-, सब, सब्जी कहा या रोटी कहा या कोई अन्य, अ, फूड की बात करें, क्या उसमें सभी, अ, पौष्टिक तत्व जो होते हैं, यानी जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो पौष्टिक तत्व हैं, वो उपस्थित हैं?
With some simple method we can test whether cooked food, cooked food or a raw ingredients contains one or more these nutrients. हम इसको साधारण टेस्ट के द्वारा यह पहचान सकते हैं कि पके हुए भोजन या जो कच्चा इंग्रेडिएंट्स है, यानी रॉ, रॉ का मतलब कच्चा होता है, तो कच्चे जो इंग्रेडिएंट्स है उसमें कौन-कौन से पोषक तत्व उपस्थित हैं। The test for presence of carbohydrate, protein and fats are simpler to do as compare to the test of other nutrients. यानी जो हमारे पास क्या है, carbohydrate है, प्रोटीन है और फैट है, तो इनके लिए क्या होता है, लेबोरेटरी में सिंपल से टेस्ट होते हैं जिससे हम इसको आसानी से पहचान सकते हैं। जबकि जैसे हमने कहा विटामिन्स है या फिर अन्य कोई डाइटरी फाइबर्स हैं, तो उनके लिए जो टेस्ट होते हैं थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स टेस्ट होते हैं, उनको हम आसानी से लैब में नहीं कर सकते। कर सकते हैं ऐसा नहीं है, लेकिन जो हायर क्लासेज होंगे तो हायर क्लासेज में आप इनको एक बेटर वे में क्या करेंगे, एक्सप्लेन कर पाएँगे। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू, uh, सिक्स्थ, तो यहाँ पर केवल दो तीन जो, uh, कंपोनेंट्स हैं, carbohydrate, प्रोटीन और फैट्स, उन्हीं को यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। Let's do these tests and record all our observation in table 2. इन सभी टेस्टों को, किस किस टेस्ट को, carbohydrate के टेस्ट को, प्रोटीन के टेस्ट को और फैट के टेस्ट को हम, अ, एक्सप्लेन करेंगे, मतलब टेस्ट को रिकॉर्ड करेंगे और उनको क्या करेंगे, टेबल 2 में क्या करेंगे, अ, प्लेस करेंगे। For carrying out these test we will need solution of iodine, copper sulphate and caustic soda. इन टेस्टों को, carbohydrate, प्रोटीन और फैट्स के टेस्ट को, अ, कंप्लीट करने के लिए, आइडेंटिफाई करने के लिए हमें किन किन चीज़ों की जरूरत पड़ रही है। यहाँ पर आयोडीन की पड़ रही है, कॉपर सल्फेट की पड़ रही है और कॉस्टिक सोडा की पड़ रही है। You will also need a few test tubes and copper, uh, droppers. इसके अलावा हमें किसकी ज़रूरत है, कुछ टेस्ट ट्यूब की ज़रूरत है। टेस्ट ट्यूब को हिंदी में परखनली बोलते हैं, और ड्रॉपर की हमें क्या है, रिक्वायरमेंट है। Try these test on cooked food items as well as raw materials. आपको जो ये टेस्ट करने हैं ये किसके साथ करने हैं, पके हुए भोजन के साथ और जो, अ, बिना पका हुआ भोजन है उसके साथ क्या करने हैं, अ, परफॉर्म करने हैं। रॉ मटेरियल्स, कच्चा जो पदार्थ है, जैसे हमने कहा कि हमने पके हुए चावल ले लिया और हमने कच्चा चावल ले लिया, या हमने, अ, रोटी ले ली या हमने आटा ले लिया, इस ढंग से दाल हमने पकी हुई ले ली या दाल हमने बिना पकी हुई रख सकते हैं। तो इन दोनों के साथ क्या करना है, इस टेस्ट को हमें परफॉर्म करना है। Table 2 shows you a way to record the observation from these test. Table 2 में क्या करना है, आपको इसको रिकॉर्ड को, अ, ऑब्जर्व, अ, रिकॉर्ड को प्लेस करना है, ऑब्जर्व करके इसको प्लेस करना है। Some food items are given in this table. Table 2 में कुछ फूड आइटम्स दिए गए हैं जिसको क्या करना है, हमें उसके जो ऑब्जर्वेशन है उनको कलेक्ट करना है, डेटा कलेक्ट करना है और उसको वहां पर प्लेस करना है।
You can conduct the test either with these or any other available food items. आप जो टेबल टू में दिए गए फूड आइटम्स हैं, या तो आप इन टेस्ट को उनके साथ परफॉर्म कर सकते हैं, या आपको जो भी भोजन वहाँ पर अवेलेबल हो पा रहा है, यानी आप जिस रीजन में रहते हैं वहाँ पर जो रिक्वायरमेंट है या जैसी कंडीशन है उसके हिसाब से जो भी फूड आइटम्स वहाँ पर आपको मिल पा रहे हैं उसके साथ आप इस टेस्ट को परफॉर्म कर सकते हैं। Do these test carefully and do not try to eat or taste the any chemicals. इन जो टेस्ट हैं, जैसे हमने carbohydrate, प्रोटीन और फैट्स का जो टेस्ट कर रहे हैं, तो उन टेस्ट को आपको क्या करना है, थोड़ा सा केयरफुली करना है और आपको कोई भी टेस्ट को वहाँ पर जो केमिकल्स हैं उन केमिकल को टेस्ट नहीं करना है, क्योंकि ये केमिकल्स क्या कर सकते हैं, आपकी बॉडी को क्या कर सकते हैं, हार्म कर सकते हैं। If the required solution are not available in readymade readymade form, यहाँ पर फॉर्म की स्पेल थोड़ा मिस्टेक कर रही है, थोड़ा सा इसको चेक कर लीजिएगा। Your teacher can prepare them as given in the box. अगर आपको ये रेडीमेड टेस्ट नहीं मिल पा रहे हैं तो आप इसको अपने टीचर की हेल्प से लेबोरेटरी में, जो आपकी साइंस की लैब होगी या पर्टिकुलर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की जो लैब लेबोरेटरी होगी, तो उसमें क्या कर सकते हैं, आप इसको प्रिपेयर्ड कर सकते हैं। Let's begin by testing different food items to see if they contain carbohydrates. अब हम क्या करेंगे, जो डिफरेंट फूड आइटम्स हैं वहाँ पर जो अलग अलग तरह के जो भोज्य पदार्थ दिए गए हैं उनमें carbohydrate की प्रेजेंस को क्या करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि उसमें carbohydrate प्रेजेंट है या नहीं है। There are many types of carbohydrate. Carbohydrate के क्या है, बहुत ज़्यादा प्रकार हैं। उसके अंदर आप आप हायर क्लासेस में पढ़ोगे तो उसके अंदर क्या होता है, मोनोसेकेराइड होता है, डाइसेकेराइड होता है, पॉलीसेकेराइड होता है। तो ये क्या है, अलग अलग वहाँ पर टाइप्स हैं। तो आपकी एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, यानी एनसीईआरटी सिक्स के अकॉर्डिंग जो यहाँ पर डेटा दिया गया है, हम उसी को एक्सप्लेन करेंगे। The main carbohydrates found in our food are in the form of starch and sugar. तो यहाँ पर क्या है हमारे पास केवल जो दो कंपोनेंट दिए गए हैं, एक क्या हमारे पास स्टार्च और दूसरा क्या हमारे पास शुगर। स्टार्च को मंड बोलते हैं हिंदी में। We can easily test if a food items contain starch. हम इसको जो स्टार्च का जो टेस्ट है उसको हम आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो गिवन फूड आइटम्स था उसमें स्टार्च उपस्थित है या नहीं है। यहाँ पर हम प्रिपरेशन ऑफ सम सॉल्यूशंस, अगर आपको जो एनसीईआरटी में आपको अगर लेबोरेटरी में रेडीमेड सॉल्यूशन नहीं बनते हैं तो कुछ जो सॉल्यूशन जो हमने आयोडीन कहा था, कॉस्टिक सोडा और जो कॉपर सल्फेट लिया था, तो उसके सॉल्यूशन को कैसे प्रिपेयर करते हैं तो उसके बारे में यहाँ पर हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। A dilute solution of iodine can be prepared by adding a few drops of tincture iodine to a test tube half filled with water. अगर आपको रेडीमेड आयोडीन सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो आप क्या कर सकते हैं, टिंचर आयोडीन को हाफ फिल्ड वाटर यानी टेस्ट ट्यूब है तो उसमें क्या कर सकते हैं, इस सॉल्यूशन को बना सकते हैं। Copper sulphate solution can be prepared by dissolving 2 gram of copper sulphate in 100 millilitre of water. Copper sulphate जिसका फॉर्मूला होता है सी यू एस ओ फोर, यानी जो कॉपर सल्फेट है, कॉपर सल्फेट को के solution अगर आपको प्रिपेयर करना है तो उसको दो ग्राम कॉपर सल्फेट को हम हंड्रेड मिलीलीटर वाटर में क्या करते हैं, डिजोल्व करते हैं, तो आपका कॉपर सल्फेट का solution प्रिपेयर्ड हो जाएगा। Ten gram of caustic soda dissolve in hundred millilitre of water makes the required solution of caustic soda. Caustic soda जिसका फॉर्मूला होता है NaOH। तो अगर आपको कॉस्टिक सोडा का solution प्रिपेयर करना है तो टेन ग्राम कॉस्टिक सोडा के पैलेट्स को आपको किसमें हंड्रेड मिलीलीटर ऑफ वाटर में क्या करने पड़ेंगे, ऐड करने पड़ेंगे, तो solution प्रिपेयर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट है activity two, test for starch. Take a small quantity of a food items और और रॉ इंग्रेडिएंट्स। आपको क्या करना है, कुछ <coughs> स्मॉल अमाउंट में क्या लेना है, फूड आइटम्स लेना है या फिर रॉ इंग्रेडिएंट्स लेना है। Put two three drops of dilute iodine solution on it. उसके बाद क्या करना है, आपको दो तीन ड्रॉप क्या करनी है, आयोडीन solution की उस दिए हुए फूड आइटम्स पे क्या करना है, रखना है। आगे हम पिक्चर में दिखाएँगे। Observe if there is any change in the colour of the food items. उसके बाद क्या करना है, जो दिया हुआ फूड आइटम्स था, जो आपने फूड आइटम्स लिया है उसमें कोई कलर चेंज हो रहा है, नीचे हो रहा है, उसको क्या करना है, आपको ऑब्जर्व करना है। Did it turn blue black, क्या यह ब्लू ब्लैक हो जाता है, नीला काला हो जाता है? अगर ऐसा हुआ, नीला काला हुआ तो इसका अर्थ क्या होगा, उसमें स्टार्च उपस्थित है। अगर ऐसा नहीं होता है तो इसका मतलब क्या होगा, उसमें स्टार्च अनुपस्थित है, एब्सेंट है। A blue black colour indicates that it contains starch. जो ब्लू ब्लैक नीला काला जो कलर आएगा वह यह दर्शाएगा कि दिए हुए भोजन में क्या था, स्टार्च उपस्थित है या स्टार्च प्रेजेंट है। Repeat this test with other food items to find out which of this contains starch. इसके बाद क्या करना है, इस टेस्ट को, जो आयोडीन टेस्ट है, आयोडीन टेस्ट को जो अन्य भोज्य पदार्थ है उनके साथ क्या करना है, रिपीट करना है और उसमें चेक करना है कि उसमें स्टार्च उपस्थित है या नहीं है। Enter all your observation in table two. उसके बाद जो भी आपके ऑब्जर्वेशन आएँगे, आपके जो अवलोकन आएँगे, आप जो अवलोकन करेंगे उनको टेबल टू में क्या करना है, प्लेस करना है। तो यहाँ पर हमने आयोडीन टेस्ट ऑफ स्टार्च दिखा रखा है, टेस्ट फॉर स्टार्च दिखा रखा है। तो यहाँ पर पोटैटो है, तो पोटैटो में क्या होता है, स्टार्च उपस्थित होता है। तो इसमें हमने आयोडीन solution को प्लेस किया, तो इसने आयोडीन solution ने क्या किया, जो इसमें स्टार्च उपस्थित था, आलू में जो स्टार्च उपस्थित था उसको किसमें कन्वर्ट कर दिया, ब्लू ब्लैक कलर में क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया। आप इसी टेस्ट को राइस के साथ भी क्या कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं, या अन्य कोई फूड आइटम्स के साथ क्या कर सकते हैं, परफॉर्म कर सकते हैं, जिसमें स्टार्च की मात्रा क्या होगी, उपस्थित होगी। Test for proteins, take a small quantity of food items for testing. आपको क्या लेना है, कुछ थोड़ी सी मात्रा में क्या लेना है, फूड आइटम्स लेना है जिसको आपको टेस्ट परफॉर्म करना है। If the food you want to test in a solid, you first needed to make a paste on it Of it और पाउडर इट. आपको क्या करना है, जो दिया हुआ फूड आइटम्स है उसको आपको क्या करना है, सॉलिड फॉर्म ले सकता है या फिर आपको उसके क्या सॉलिड फॉर्म है तो आप क्या कर सकते हो, उसको एक पेस्ट, एक लुगदी टाइप में क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, या पाउडर फॉर्म को लुगदी टाइप बना सकते हैं, या पाउडर फॉर्म भी यूज कर सकते हैं। Grind or mash a small quantity of the food items. आपको करना है, जो सॉलिड फॉर्म था उसको करना है ग्राइंड, ग्राइंड करते पीसना होता है, और मैश उसको मिक्स कर देना है, मैश करना है, और small quantity of the food items. Put some of this in a clean test tube, add ten drops of water to it and shake it the test tube. अगर आपके पास वो पाउडर फॉर्म है तो पाउडर फॉर्म को क्या करना है, आपको एक क्लीन टेस्ट ट्यूब में रखना है और उसके बाद क्या करना है, उसमें कुछ ड्रॉप्स क्या डालना है, पानी की मिक्स कर देनी है ताकि उसका क्या बन जाए, एक पेस्ट तैयार हो जाए। Now using a dropper add two drops of solution of caustic soda to the test tube. उसके बाद क्या करना है आपको उस टेस्ट ट्यूब में जिसमें क्या किया हमने, जो ऊपर जो फूड आइटम्स था जिसको हमने टेस्ट करना है तो उसको टेस्ट ट्यूब में डाला था, पाउडर, पाउडर फॉर्म को टेस्ट ट्यूब में डाला था, उसमें पानी डाला था, तो कुछ बूंदें पानी की डाली थी। उसके बाद उसमें क्या डालना है हमें, कुछ मात्रा में क्या डालना है, कॉस्टिक सोडा यानी एन ओ एच का जो solution आपने बना रखा है उसको उसमें प्लेस करना है। Shake well and let the test tube stand for a few minute. उसको क्या ना आपको सही ढंग से हिलाना है और उसके बाद क्या करना है, उसको कुछ मिनट के लिए क्या कर देना है, स्टैंड कर देना है या उसको कहीं पर रख देना है। What do you see, आप क्या देखते हैं या आप क्या ऑब्जर्व करते हैं। Did the contents of the test tube turn violet, क्या जो दिया हुआ जो कंपोनेंट्स था, जो कंटेंट्स था यानी जो फूड आइटम्स दिया था आपको, वो क्या वॉलेट कलर का हो जाता है या बैंगनी कलर का हो जाता है। और violet colour indicates presence of protein in the food items. अगर वॉलेट कलर हुआ, अगर बैंगनी रंग हुआ तो इसका मतलब क्या होगा, उस दिए हुए भोज्य पदार्थ में, उस दिए हुए फूड आइटम्स में या दिए हुए कंटेंट्स में क्या होगा, प्रोटीन उपस्थित होगा। तो इसका मतलब प्रोटीन का टेस्ट कैसा आएगा, वॉलेट कलर का आएगा। और इससे पहले स्टार्च का टेस्ट देखा था तो स्टार्च के टेस्ट में कैसा आएगा, ब्लू ब्लैक कलर आएगा। स्टार्च के टेस्ट के लिए आयोडीन solution का यूज किया जाता है और प्रोटीन के लिए क्या दिया गया यहाँ पर, कॉस्टिक सोडा दिया गया है। Now you can repeat this test on other food items. आप इस टेस्ट को किसी अन्य भोज्य पदार्थों पर भी कर सकते हैं। Copper sulphate and caustic soda, तो यहाँ पर हमने ये जो है ये, ये कॉपर सल्फेट का बॉटल दिखा रखी है यहाँ पर, और ये यहाँ पर सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, कॉस्टिक सोडा। तो ये दो आइटम्स यहाँ पर दिखा रखे हमने। टेस्ट फॉर फैट, अगला क्या हमारे पास फैट का टेस्ट है। Take a small quantity of food items, हमें फिर क्या लेना है, वैसे ही टेस्ट को परफॉर्म करना है, तो हमें कुछ फूड आइटम्स लेने हैं। Wrap it in piece of paper and crush it, उसको क्या करना है, उसको हमें किस पे, एक पेपर में क्या कर देना है, रैप कर देना है। माना माना हमने कुछ फूड आइटम्स लिया, उसको पेपर में लपेट के क्या कर देना, हमें उसको क्रश कर देना है।
Take care that the paper does not tear now. Straighten the paper and observe it carefully, does it have any oily patch. उसके बाद क्या करना है, उसको पेपर को हमें इस ढंग से फोल्ड करना है ताकि वो फटे ना। उसके बाद हमें उस पेपर को क्या कर देना है, सीधा कर देना है। सीधा करने के बाद हमें उसमें देखना है कि कोई ऑयल पैचेज यानी कोई ऑयल के धब्बे या दाग जैसे आए या नहीं आए। Hold the paper against light. उसके बाद क्या करना है, उस पेपर को हमें जैसे आपके सामने बल्ब जला होगा तो उस बल्ब के सामने हम रखेंगे, तो अगर हमें ऑयली पैच दिखा तो तब जाके हम इसको आगे परफॉर्म करेंगे। Are you able to see the light faintly through this patches. आप क्या करते हैं यहाँ पर लाइट फेंटली यानी थोड़ा सा हल्का धीमा कलर अगर आप वहाँ पर देख पाएंगे। आपने जनरली देखा होगा अगर हम ऑयल पैचेज पर ऑयल सॉरी क्या कहते हैं, आ, कोई हमारे पास वाइट पेपर है, वाइट पेपर अगर हम ऑयल लगा देते हैं तो वहाँ पर जैसे पैच बन जा पैचेस बन जाते हैं, तो उसी पैचेस की ये बात कर रहे हैं। And oily patches on papers shows that the food item contains fat. अब जो हमारे पास क्या आएंगे, जो ऑयली पैचेज आएंगे तो उसमें जो फूड आइटम्स होगा तो वो क्या हमारे पास फैट होगा। The food items may sometimes contain a little water. जो फूड आइटम्स हो सकता है उसमें कुछ मात्रा में क्या हो सकता है, पानी भी उपस्थित हो सकता है। Therefore after you have rubbed an item on paper let the paper dry for a while. उसके बाद क्या कर सकते हैं, आप पेपर को कुछ समय के लिए सूखने के लिए छोड़ सकते हैं। If there were any water that may have come from food it would dry up after this. The food item does not contain any fat. अगर ऐसा नहीं हुआ, अगर ड्राई हो गया तो इसका मतलब क्या होगा, उसमें कोई फूड आइटम में फैट उपस्थित नहीं था। तो ये क्या था हमारे पास, ऑयली पैचेस अगर उसमें आया तो उसका मतलब क्या हुआ, वहाँ पर फैट उपस्थित हुआ। What do these test shows, ये जो टेस्ट है ये टेस्ट हमें क्या एक्सप्लेन करते हैं या क्या हमें दर्शाते हैं। Are fats, protein and starch present in all the food items that you tested. आपने जो ऊपर जो अलग अलग तरह के जो टेस्ट किए थे, प्रोटीन का टेस्ट किया था, carbohydrate का टेस्ट किया था या फिर फैट का टेस्ट किया था, तो ये प्रत्येक भोजन में उपस्थित होते हैं। Does a food items contain more than one nutrient, यानी जो आपके पास भोज्य पदार्थ हैं उसमें एक से ज़्यादा पोषक पदार्थ उपस्थित होते हैं। Do you find any food items that does not contain any of these nutrients. तो इसमें क्या होंगे, कुछ भोज्य पदार्थ में उपस्थित होंगे, कुछ नहीं होंगे। तो हमारे पास क्या था, तीन टेस्ट हमने परफॉर्म किए थे, किस किस के, प्रोटीन के, carbohydrate के और फैट के। प्रोटीन के टेस्ट के लिए किस सॉल्यूशन का यूज किया जाता है, कॉस्टिक सोडा का और कॉपर सल्फेट का। और जो हमारे पास क्या है, carbohydrate है, तो carbohydrate के लिए किस टेस्ट का परफॉर्म किया जाता है, आयोडीन टेस्ट का। तो ये सॉल्यूशन याद रखिएगा क्योंकि यही आपके लिए एग्जाम में पूछा जाएगा। आपसे पूछ दिया जाए कि जैसे carbohydrate है तो carbohydrate के लिए किस केमिकल का यूज करते हैं ताकि उसमें carbohydrate उपस्थित है या नहीं है उसको पहचान सकें, तो आयोडीन solution. और दूसरा अगर प्रोटीन का पूछा जाए तो उसमें क्या हमारे पास caustic soda and copper sulphate.
We tested food items for three nutrients, carbohydrate, protein and fats. There are also other nutrients like vitamins and minerals that are present in different food items. हमने यहाँ पर तीन को एक्सप्लेन किया था, carbohydrate, प्रोटीन और फैट को। इसके अलावा क्या हो सकता है, विटामिन और मिनरल्स को भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Why do why do we need all these nutrients? हमें ये जो विभिन्न पोषक पदार्थ हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, उनकी क्यों आवश्यकता पड़ती है? तो पिछले हम पहले डिस्कस कर रहे थे कि जो carbohydrate, प्रोटीन और जो फैट है उसको हमने टेबल टू में क्या करना है, प्लेस करना है। तो पिछले जो टॉपिक चले थे उसमें हमने एक्सप्लेन किया था। तो यहाँ पर टेबल टू दी गई है, nutrients present in some food items, यानी जो हमारे पास भोज्य पदार्थ हैं उसमें कौन कौन से पौष्टिक तत्व उपस्थित होंगे। तो यहाँ पर food items, starch, protein, fat. तो ये एक तरफ क्या लिखा है, फूड आइटम्स, यानी कौन कौन से फूड आइटम लिए हुए हैं। दूसरा उसमें स्टार्च लिखा गया है, तीसरा प्रोटीन है, चौथा फैट है। अगर उसमें स्टार्च होगा तो उसको हम यस कर सकते हैं, अगर प्रोटीन होगा तो फिर उस कॉलम में यस करेंगे, अगर फैट होगा तो उस कॉलम में यस कर सकते हैं। सबसे पहले जो लिया गया है वो है रॉ पोटैटो, यानी कच्चा आलू। तो कच्चा आलू में स्टार्च क्या होता है, उपस्थित होता है। हमने देखा था वहां पर जो आलू की पिक्चर पिक्चर ली थी तो उसका कलर कैसा हो गया था, आयोडीन solution हमने उसमें डाला था तो कैसा कलर हो गया था उसका, ब्लू ब्लैक solution उसका बन गया था। तो इसका मतलब क्या था, उसमें स्टार्च उपस्थित था। तो कच्चे आलू में कौन सा कंपोनेंट होता है, स्टार्च उसमें उपस्थित होता है। दूसरा यहाँ पर फूड आइटम लिया है मिल्क। तो मिल्क में क्या होती है, प्रोटीन भी होती है और फैट भी उपस्थित होता है। आपने देखा होगा उसमें क्रीम लगती है ऊपर से तो फैट का पार्ट हो गया। दूध में देखा होगा क्रीम लगती है ऊपर से तो फैट का पार्ट हो गया, और दूध में क्या होता है, प्रोटीन भी उपस्थित होता है। तो दोनों को हमने यस कर दिया। अनकुक्ड पाउडर्ड राइस, तो अनकुक्ड जो पाउडर राइस होगा, यानी हमने चावल लिया उसको पीस लिया, पीसने के बाद अगर हम उसका टेस्ट करेंगे तो उसमें भी क्या होगा, स्टार्च उपस्थित होगा। कुक्ड राइस, कुक्ड राइस यानी पका हुआ जो चावल होगा उसमें भी क्या होगा, स्टार्च उपस्थित होगा, प्रेजेंट होगा, तो उसको हमने लिख यस कर दिया। ड्राई कोकोनट, अगला क्या हमारे पास, ड्राई कोकोनट। तो ड्राई कोकोनट में क्या होगा, फैट उपस्थित रहता है। नेक्स्ट हमारे पास अनकुक्ड तुअर दाल। तो यहाँ पर क्या है, पाउडर्ड फॉर्म में लिया गया है तुअर दाल को। तो आपको पता होगा दालों में क्या होता है, सबसे ज्यादा किसकी मात्रा होता है, दालों में प्रोटीन की मात्रा होती है। तो अनकुक्ड तुअर दाल में क्या लिखा हमने, यस किया है, क्या, प्रोटीन। उसके अलावा इसमें स्टार्च और फैट की क्या होगा, एब्सेंट होगा। कुक्ड दाल, पकी हुई दाल में भी क्या होगा, प्रोटीन क्या होगा, इसमें उपस्थित होगा। और slice of any vegetable, any vegetable है तो इसमें ना तो स्टार्च, प्रोटीन और फैट क्या होगा, इसमें उपस्थित होगा। A slice of any fruit, तो इसमें भी क्या होगा, तीनों चीज एब्सेंट होंगी। जनरली आपको पता होगा इन चीजों में क्या होता है, विटामिन उपस्थित होते हैं। बॉइल्ड एग, आपको पता होगा बॉइल्ड एग, बॉइल्ड एग में क्या होता है, प्रोटीन। तो ये क्या है, यहाँ पर हमारे पास टेबल टू दी गई है जिसको हमने एक्सप्लेन किया था। अगेन यहाँ पर तीन तरह के फूड आइटम्स लिए, स्टार्च, प्रोटीन और फैट। इसमें क्या क्या केमिकल्स का यूज किया था, तो स्टार्च के लिए किसका यूज किया था हमने, आयोडीन सॉल्यूशन का और प्रोटीन के लिए कॉस्टिक सोडा और एनएस कॉस्टिक सोडा और कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन का यूज़ किया था। और फैट को जनरली हमने कैसे ऑब्जर्व किया था, हमने एक पेपर लिया था, पेपर में हमने उस कंपोनेंट, जिस कंपोनेंट में इसको हमें टेस्ट करना है तो उसको हमने पेपर में रैप किया था। रैप करने के बाद हमने पेपर को क्या किया था, सीधा किया था। सीधा करने के बाद अगर उसमें कोई ऑयली पैचेस दिखा तो इसका अर्थ क्या था, उसमें फैट क्या था, उपस्थित था। तो ये हमारे पास टेबल टू है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इसका फ़ायदा हो सकें। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं।